नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम रेलवे Group D के 60 से ज़्यादा शिफ्ट का जो एग्ज़ाम हो चुका है उसमें पूछे गए पादप जगत यानी कि प्रकाश संश्लेषण, पौधों में जो श्वसन होता है, पौधों के ऊतक, इनके हार्मोन से जुड़े हुए जो भी आपके प्रश्न पूछे गए हैं उन सारे प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। अगर आप लोग Group D के टोटल इकसठ शिफ्ट की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप लोग पेड पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोग हर शिफ्ट की फ्री पीडीएफ चाहते हैं तो उसकी लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। देखिए, पहला प्रश्न पूछा गया एक बहुत ही सिंपल सा कि पौधों को भोजन और ऊर्जा कैसे प्राप्त होता है। तो आप सभी को ये पता होना चाहिए कि जितने भी हमारे हरे पौधे होते हैं उनके द्वारा Photosynthesis की प्रक्रिया की जाती है और इसके परिणाम स्वरूप जो भोजन पौधों में बनता है उसी के माध्यम से उनको ऊर्जा प्राप्त होती है। अगला प्रश्न पूछा गया कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान सह उत्पाद क्या होता है। तो आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर सह उत्पाद होता है ऑक्सीजन। अगर हम लोग Photosynthesis के रिएक्शन की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि कार्बन डाइऑक्साइड जल के साथ में सूर्य के प्रकाश में जब अपक्रिया करता है तो इसके परिणाम स्वरूप ग्लूकोज बनता है और यहाँ पर ऑक्सीजन गैस आपकी बाहर निकलती है। तो ये कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि Photosynthesis के लिए क्या आवश्यक होता है। तो ध्यान रखेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, पानी है, सनलाइट है और जो आपका क्लोरोफिल है, ये सारी चीज़ें Photosynthesis के लिए आवश्यक होती हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा परपोषी पौधा है या परजीवी टाइप का पौधा है। तो आपको पता होना चाहिए अमरबेल के बारे में। गांव के लोगों ने इसको देखा होगा, कई बार आप लोग पेड़ के ऊपर इस प्रकार के पौधे को देखते हैं। तो यह एक परजीवी पौधा होता है जो कि प्रकाश संश्लेषण के जरिए भोजन नहीं प्राप्त करता है और ये जो पौधा होता है जिस भी पौधे के ऊपर होता है उसी के जरिए ये उसका भोजन प्राप्त करता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि स्टार्च का संग्रहण पौधों के किस भाग में होता है। तो ध्यान रखिएगा, पौधों के अंदर जो ल्यूकोप्लास्ट होता है उसी ल्यूकोप्लास्ट के द्वारा जो भी प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन बनता है उस भोजन को ये आपके स्टोर करता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि स्वपोषी पौधों में प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या जरूरी नहीं है। तो आपको पता होना चाहिए कि ऑक्सीजन प्रकाश संश्लेषण के उत्पाद के रूप में बनता है, इसीलिए प्रकाश संश्लेषण में आपके ऑक्सीजन की जरूरत नहीं होती है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधे ऑक्सीजन किस समय उत्सर्जित करते हैं? तो आपको ये पता होना चाहिए कि दिन के समय ही सूर्य का प्रकाश होता है और ये जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है ये आपके दिन में होती है। तो इसीलिए पौधों के द्वारा दिन के समय आपके प्रकाश संश्लेषण के द्वारा ऑक्सीजन बनाया जाता है। वहीं पर अगर हम लोग रात की बात करते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए रात के समय पौधे आपके श्वसन करते हैं और इस दौरान कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है और इसीलिए कहा जाता है कि रात के समय पौधों के नीचे नहीं सोना चाहिए। अगला प्रश्न पूछा गया कि अगर वृक्ष के द्वारा प्रकाश संश्लेषण की जगह श्वसन ज़्यादा किया जाए तो इस प्रक्रिया से क्या होगा? तो ध्यान रखिएगा, अगर पौधों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण की जगह श्वसन ज़्यादा किया जाएगा तो उस स्थिति में जो पौधों के अंदर खाना होता है वह आपका धीरे-धीरे कम होने लगेगा और यहाँ पर जो पौधा है उसकी डेथ हो जाएगी, तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। इसके अलावा जो पौधे की ग्रोथ है वो भी आपकी रुक जाएगी। अगला प्रश्न पूछा गया कि पेड़ की जो पत्तियाँ हैं वो आपके किस कारण गिरती हैं? तो यहाँ पर आप लोग डायग्राम देख सकते हैं, ये आपके पेड़ की एक पत्ती है। तो पेड़ से पत्ती की गिरने की जो प्रक्रिया होती है इसे हम लोग एब्सिशन या फिर अपच्छेदन कहते हैं। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आपके पेड़ की पत्तियाँ मैच्योर हो जाती हैं तो उसके परिणाम स्वरूप जो ऑक्सिन नाम का हार्मोन है उसके द्वारा एक यहाँ पर बैरियर बनाया जाता है और उस बैरियर के परिणाम स्वरूप यहाँ पर डंठल कमजोर होता है और आपकी जो पत्तियाँ हैं वो नीचे गिर जाती हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि श्वसन प्रक्रिया के दौरान ग्लूकोज के साथ कितने ऑक्सीजन अणु हिस्सा लेते हैं? तो यहाँ पर बात हो रही है, तो ध्यान रखिएगा टोटल आपके 6 ऑक्सीजन अणु यहाँ पर हिस्सा लेते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं, ये ग्लूकोज है, यहाँ पर आपके 6 ऑक्सीजन के अणु हैं। इसके परिणाम स्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, पानी बनता है और यहाँ पर बनती है ऊर्जा। अगला प्रश्न पूछा गया कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान किस प्रक्रिया के द्वारा पदार्थों का स्थानांतरण होता है? तो जरूर ध्यान रखिएगा, ये प्रश्न भी 2 से 3 बार आ चुका है। तो जब आपके प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो यहाँ पर जो आपके पदार्थ होते हैं उनका स्थानांतरण ट्रांसलोकेशन की प्रक्रिया के द्वारा होता है। तो ध्यान रखिएगा, Photosynthesis के जो भी हमारे सॉल्युबल प्रोडक्ट होते हैं उनका परिवहन ट्रांसलोकेशन के द्वारा होता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि प्रकाश संश्लेषण को मापने के लिए स्टार्च का उपयोग क्यों किया जाता है? तो जरूर ध्यान रखिएगा, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान जो आपका ग्लूकोज बनता है वह ग्लूकोज स्टार्च में परिवर्तित हो जाता है और ये जो आपका स्टार्च होता है ये हमारे पौधों में एकत्रित होता है। तो इसीलिए जब भी किसी पौधे के लिए Photosynthesis को मेजर किया जाता है तो उसके लिए यहाँ पर स्टार्च का उपयोग करते हैं।
अगला प्रश्न पूछा गया कि स्वपोषी जंतु और पादप अपना भोजन किस रूप में संग्रहित करते हैं? तो ये भी ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग स्वपोषी जंतु और पादपों की बात करते हैं तो इनके द्वारा जो भोजन है वो आपके स्टार्च के फॉर्म में संग्रहित किया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि पादपों में प्रोटीन का जो संश्लेषण है वो कौन सा तत्व करता है? तो ध्यान रखिएगा, अगर हम लोग Photosynthesis की बात करते हैं तो पौधों में ये जो प्रक्रिया है वो आपके नाइट्रोजन एलिमेंट के द्वारा की जाती है। आपको ये पता होना चाहिए कि जो हमारा अमीनो अम्ल है उस अमीनो अम्ल में आपको नाइट्रोजन देखने को मिलेगा और पौधों के द्वारा इस नाइट्रोजन का उपयोग प्रोटीन के संश्लेषण में किया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि क्लोरोप्लास्ट, जिसे आप लोग हरित लवक भी कहते हैं, ये किसमें पाया जाता है? तो क्लोरोप्लास्ट की अगर हम लोग बात करते हैं तो मुख्य रूप से जो आपकी सुकेंद्रिक पादप कोशिकाएं होती हैं या फिर शैवालीय कोशिकाएं होती हैं उसमें आपको क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलेगा और इसी के द्वारा आपकी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कंप्लीट होती है। अच्छा, एक प्रश्न और पूछा जाता है कि ये जो हमारा क्लोरोप्लास्ट होता है इसमें कौन सा एलिमेंट होता है? तो नीचे कमेंट में आप लोग बताइएगा कि क्लोरोप्लास्ट में कौन सा एलिमेंट पाया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों में किस घटना के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन संचारित होता है? तो इसे कहा जाता है विसरण। ध्यान रखिएगा, पादपों में जो गैसों का परिवहन है वो आपके विसरण प्रक्रिया के द्वारा होता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि पादपों में जो अपशिष्ट है यानी कि जो वेस्ट मटेरियल है वो कहाँ पर एकत्रित रहता है? तो आपको ये ध्यान रखना है कि पौधों में जो अपशिष्ट है वो पत्तियों में, छाल में और आपकी कोशिकीय रिक्तिकाओं में संचित होता है। ये प्रश्न देखिए पूछा गया दो तीन बार कि पादपों में जो अवशिष्ट पदार्थ हैं उनको कहाँ पर संग्रहित किया जाता है? तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि पौधों में जो पुरानी दारू कोशिकाएं होती हैं या फिर जो आपका ओल्ड जाइलम ऊतक होता है, यहाँ पर अपशिष्ट पदार्थों को संग्रहित किया जाता है। तो इस प्रश्न को कई बार से पूछा गया, अलग-अलग आपके ऑप्शन दिए गए, तो इसीलिए ध्यान रखिएगा कि जो आपको ऑप्शन दिया गया होगा उसी के अनुसार आप लोग इस प्रश्न को अटेम्प्ट करेंगे। अगला प्रश्न देखिए पूछा गया कि पौधों की कोशिकाओं में अपशिष्ट उत्पादों को कहाँ पर स्टोर किया जाता है। यहाँ पर बात हो रही है पौधे की कोशिका की, तो अगर हम लोग सेल की बात करते हैं तो इसमें आपको मिलेगी रिक्तिका। तो पौधों में जो आपका वैक्यूल होता है उसमें अपशिष्ट पदार्थों को स्टोर किया जाता है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों में पुराने जाइलम में कौन सा अपशिष्ट पदार्थ जमा होता है? तो ध्यान रखिएगा, जो आपका ओल्ड जाइलम होता है इसमें रेजिन और गम्स नाम के जो अपशिष्ट पदार्थ हैं वो आपके इसमें जमा किए जाते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों के रंध्र के द्वारा जो आपके जल की हानि होती है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? ध्यान रखिएगा, इसे कहा जाता है वाष्पोत्सर्जन या फिर इसे हम लोग ट्रांसपायरेशन के नाम से जानते हैं। पौधों में गैसों का जो विसरण है वो किसके द्वारा होता है? तो ये आपके रंध्र यानी कि जो छोटे-छोटे छिद्र होते हैं पौधों में, उनके द्वारा ट्रांसपायरेशन की प्रक्रिया, सॉरी, गैसों का विसरण यहाँ पर होता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों में कार्बोहाइड्रेट और ग्लूकोज किस फॉर्म में भंडारित होते हैं? तो ये मैंने आपको बता ही दिया, उत्तर हो जाएगा स्टार्च। अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों में जो फ्लोएम ऊतक होता है ये किसके परिवहन के लिए उत्तरदायी होता है? तो ये तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। फ्लोएम की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये भोजन का परिवहन करता है। वहीं पर अगर हम लोग जाइलम की बात करते हैं तो ये आपके पानी और मिनरल का परिवहन करता है। इनको हम लोग जटिल अस्थायी ऊतक भी कहते हैं और परिवहन के गुण के कारण इनको हम लोग संवहनी ऊतक के रूप में भी जानते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों के उत्सर्जन के लिए क्या सही है? तो ध्यान रखिएगा, पौधों में जो उत्सर्जन है वो आपके वाष्पोत्सर्जन, विसरण और भंडारण के माध्यम से होता है। जैसे कि अगर हम लोग वाष्पोत्सर्जन की बात करते हैं तो जो भी आपके गैसीय अपशिष्ट और पानी है उनको पौधे रंध्र, तने या फिर फलों के माध्यम से बाहरी सतह में उत्सर्जित करते हैं। विसरण की अगर हम लोग बात करते हैं तो मुख्य रूप से जलीय पौधों के द्वारा विसरण के द्वारा जो भी आपके उपापचयी अपशिष्ट होते हैं उनका उत्सर्जन किया जाता है। बाकी अगर हम लोग भंडारण की बात करें तो जैविक अपशिष्ट को पौधों द्वारा छाल और पत्तियों में आपके संग्रहित किया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया, जाइलम और फ्लोएम से संबंधित कथन। बहुत बार यहाँ से प्रश्न आ चुका है तो अच्छे से ध्यान रखिएगा कि फ्लोएम जो आपके पौधों में होता है वो भोजन को पौधों के विभिन्न भागों में पहुंचाता है पत्तियों से। जाइलम की अगर हम लोग बात करते हैं तो जो भी आपके जड़ के पास घुले हुए खनिज लवण होते हैं या फिर जल होता है उसको ये पौधों के विभिन्न हिस्सों में पहुंचाता है। दोनों आपके जटिल अस्थायी ऊतक होते हैं। फ्लोएम की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसकी दिशा द्विदिशागामी होता है, जबकि अगर हम लोग जाइलम की बात करते हैं तो यह सिर्फ आपका ऊर्ध्वगामी दिशा में गति करता है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों में बचा हुआ जो ग्लूकोज है ये कहाँ पर संग्रहित होता है? तो सिंपल सा प्रश्न है, पत्तियों में आघुलनशील स्टार्च के रूप में ये ग्लूकोज आपका संग्रहित होता है। पौधों को कम ऊर्जा की आवश्यकता क्यों होती है? देखिए, आप सभी को पता होगा कि जो भी आपके जीव होते हैं उनको ऊर्जा की ज़्यादा आवश्यकता होती है। सबसे ज़्यादा जो ऊर्जा की ज़रूरत है वो आपके एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में होती है। जबकि अगर हम लोग पौधों की बात करते हैं तो आपको ये अच्छे से पता होगा कि पौधे एक स्थान से दूसरे स्थान पर गति नहीं करते हैं और इसीलिए मुख्य रूप से इन्हें अन्य जीवों की तुलना में कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अगला प्रश्न पूछा गया कि कौन से समूह के पौधों में संवहनी ऊतक अनुपस्थित होते हैं? तो ये आपका होता है जलोदभिद, जिसे आप लोग हाइड्रोफाइट्स के नाम से जानते हैं। इसमें आपको कम कठोर यानी कि आपको कठोर जड़ें नहीं देखने को मिलेंगी और इनकी जो जड़ें होती हैं वो आपकी छोटी होती हैं, इसके साथ साथ अविकसित जड़ें होती हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि कायिक प्रवर्धन के विषय में सही कथन चुनिए। तो कायिक प्रवर्धन की अगर हम लोग बात करते हैं, जिसे आप लोग इंग्लिश में वेजिटेटिव प्रोपागेशन भी कहते हैं, तो ये आपके पौधों में प्रजनन का एक तरीका है। आज रात की जो क्लास होगी उसमें हम लोग कायिक प्रवर्धन या फिर जो आपके लैंगिक और अलैंगिक प्रजनन से प्रश्न आ चुके हैं उन सारे प्रश्नों को मिला करके डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल के लिए बस आप लोग ध्यान रखिएगा कि कायिक प्रबंधन, प्रवर्धन एक अलैंगिक प्रजनन का तरीका है और इसके माध्यम से जो आपके पौधे होते हैं वो जड़, तना, पत्ती के द्वारा नए पौधे का निर्माण करते हैं। बीज के द्वारा यहाँ पर नए पौधे का निर्माण नहीं होता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि जो वाष्पोत्सर्जन है वो किसमें नहीं होता है? तो ये आपकी जड़ों में नहीं होता है, ये मैं आपको बता ही चुका हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो हमारे पौधों में वाष्पोत्सर्जन होता है ये आपके मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है। एक हमारा रंध्रीय वाष्पोत्सर्जन है जिसके माध्यम से सबसे ज़्यादा आपका वाष्पोत्सर्जन होता है। फिर आपका उपत्वचीय वाष्पोत्सर्जन होता है जिसके माध्यम से तीन से नौ परसेंट होता है। और सबसे लास्ट में होता है लेंटिकुलर ट्रांसपायरेशन, इसके माध्यम से पौधों में केवल पॉइंट वन परसेंट का वाष्पोत्सर्जन होता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों की जड़ों में पाए जाने वाले मूल रोम के संबंध में सही कथन क्या है? तो आपको ये अच्छे से ध्यान रखना है कि जब हम लोग पौधों की जड़ों में मूल रोम की बात करते हैं तो उन्हें आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जड़ों में कुछ आपको इस प्रकार के बाल दिखाई देते हैं और ये जो बाल हैं इनका मुख्य रूप से काम होता है कि जो भी आपकी मिट्टी में जल है या फिर जो अपने खाद वगैरह को दिया है पौधों को, उनको ये अवशोषित करते हैं और उसके बाद में पौधों के अन्य भागों में इसे पहुंचाया जाता है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों में वाष्पोत्सर्जन से क्या नुकसान होता है? तो ज़्यादा अगर किसी भी पौधे में वाष्पोत्सर्जन होगा तो उस स्थिति में पौधे में पानी की कमी हो जाएगी और वो जो आपका पौधा है वो सूखने लगेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों में आयन और जल का जो अवशोषण है वो किस प्रकार होता है? तो अभी मैंने आपको ये बता ही दिया है कि जो हमारे मूल रोम होते हैं, मूल रोम के द्वारा इनका अवशोषण किया जाता है। और आपको ध्यान रखना है कि इस प्रकार से आयन और जल के अवशोषण की जो प्रक्रिया है उसे हम लोग परासरण क्रिया के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि पेड़ पौधों के द्वारा उत्सर्जित कौन सा उत्पाद मानव के लिए हानिकारक है? तो आपको पता होगा कि जब भी पौधों के द्वारा श्वसन किया जाता है तो उस स्थिति में ये कार्बन डाइऑक्साइड का निर्माण करते हैं और ये हमारे लिए हानिकारक होता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों में भोजन किस ऊतक में भंडारित रहता है? तो ये बढ़िया प्रश्न है, जरूर ध्यान रखिएगा कि जो हमारे पौधे होते हैं जब उसमें Photosynthesis के जरिए खाना तैयार हो जाता है तो उसके बाद में ये आपके मृदुतक यानी कि जो पैरेन्काइमा है वहाँ पर भंडारित होता है। अगर हम लोग मृदुतक की बात करते हैं तो ये आपके पौधों के नए तने में मूल और पत्तियों के एपिडर्मिस में देखने को मिलेगा और इसका मुख्य रूप से काम होता है कि जो भी हमारे पौधों के द्वारा भोजन निर्माण किया जा रहा है उस भोजन को ये स्टोर करें। इसके अलावा एपिडर्मिस के रूप में ये पौधों को आपके संरक्षित करते हैं। अच्छा, एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा कि पौधों में कई बार जो आपका Photosynthesis है वो इस मृदुतक के द्वारा भी किया जाता है, क्योंकि ये आपके बिल्कुल नए तने होते हैं और आपको पता होगा कि जो भी पौधों में नए तने होते हैं वो आपके हरे होते हैं, इसमें क्लोरोफिल आपको मिलेगा और इसलिए मृदुतक यानी कि पैरेन्काइमा के द्वारा भी प्रकाश संश्लेषण किया जाता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि दिए गए चित्र में पुष्प के भागों को पहचानिए। तो इस प्रकार से आपको चित्र दिया गया था, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। देखिए, ये जरूर आपको ध्यान रखना है कि पुष्प में जो आपके स्त्री वाला भाग होता है इसे हम लोग स्त्री केसर या फिर पिस्टिल कहते हैं। तो इसमें आपको एक वर्तिकाग्र मिलेगा जिसे हम लोग स्टिग्मा कहते हैं, एक आपका वर्तिका है जिसे स्टाइल कहते हैं और एक होता है अंडाशय जिसे हम लोग कहते हैं ओवरी। तो ये तीनों आपके स्त्री केसर के भाग हैं। इसी प्रकार से अगर हम लोग पुंकेसर की बात करते हैं तो इसमें आपको दो मिलेंगे, एक हमारा पराग कोश होता है जिसे हम लोग एंथर कहते हैं और एक होता है इसमें फिलामेंट। अगला प्रश्न पूछा गया कि पादप में निषेचन के बाद फूल किससे बनता है? तो ये जरूर ध्यान रखिएगा कि जब आपके पौधों में निषेचन की प्रक्रिया हो जाती है तो उसके बाद में जो यहाँ पर ओवरी है उसी के जरिए आपका फूल बनता है। तो निषेचन के बाद जो आपके बीजांड होते हैं वो पौधों में बीज का निर्माण करते हैं और जो आपका अंडाशय होता है उसके द्वारा यहाँ पर फूल का निर्माण पौधों में होता है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि फूल में प्रजनन अंग कौन सा है, तो ये मैं आपको बता ही चुका हूं, स्त्री केसर और पुंग केसर पौधों में प्रजनन अंग होता है। अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सा पुष्प में नर प्रजनन अंग का हिस्सा नहीं है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि स्त्री केसर में आपको तीन भाग मिलेंगे और पुरुष भाग में आपको दो हिस्से देखने को मिलते हैं। निम्नलिखित में से कौन आपके एक लिंगी पुष्प के उदाहरण हैं, तो ध्यान रखिएगा जब हम लोग तरबूज और पपीता की बात करते हैं तो ये हमारे एक लिंगी पुष्प के उदाहरण हैं। इसी प्रकार से जब हम लोग उभयलिंगी की बात करते हैं तो इसमें आपका जो गुड़हल और सरसों है ये हमारे उभयलिंगी पुष्प के उदाहरण हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि जाइलम और फ्लोएम से संबंधित सही कथन आपको चुनना था, तो ये मैं आपको बता ही चुका हूं कि फ्लोएम में शर्करा की जो गति है वो आपकी द्विदिशागामी होती है, जाइलम में ये केवल ऊर्ध्वगामी होती है। दोनों जटिल अस्थायी ऊतक होते हैं और इन्हें हम लोग संवहनी ऊतक के नाम से भी जानते हैं। दिए गए चित्र में फ्लोएम की दिशा किस तरफ है, अब इस चित्र को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। देखिए जब हम लोग बात करते हैं जाइलम की, तो जाइलम का मुख्य रूप से काम होता है कि आपकी जड़ों से जो पानी और मिनरल है उसको ऊपर लेकर के जाए। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं आपके फ्लोएम की, तो इसके द्वारा आपके भोजन का परिवहन किया जाता है, तो ये आपके ऊपर से नीचे भी लेकर के आता है भोजन को और नीचे से ऊपर की ओर भी भोजन को लेकर के जाता है। इसीलिए जब हम लोग फ्लोएम की बात करते हैं तो ये आपका द्विदिशागामी होता है, जबकि अगर हम लोग जाइलम की बात करते हैं तो ये आपको सिर्फ एक ही दिशा में देखने को मिलेगा। अगला प्रश्न पूछा गया कि पौधों में पत्तियों द्वारा निर्मित भोजन का परिवहन किस ऊतक द्वारा होता है, तो ये आपका फ्लोएम हो जाएगा। मेन पॉइंट यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि जब हम लोग फ्लोएम की बात करते हैं तो फ्लोएम में आपको टोटल चार हिस्से देखने को मिलेंगे। फ्लोएम में एक हमारा फ्लोएम पैरेन्काइमा होता है, एक आपका फ्लोएम फाइबर होता है, एक इसमें आपको कंपेनियन सेल देखने को मिलेगी और एक इसमें होता है सीव ट्यूब। यानी कि अगर हम लोग फ्लोएम की बात करते हैं तो वह आपके इन चार चीज़ों से मिलकर के बना होता है। जाइलम से भी पूछा गया कि जाइलम में कितने भाग होते हैं, तो ध्यान रखिएगा जब हम लोग जाइलम की बात करते हैं तो इसमें आपको ट्रैकाइड्स देखने को मिलेगा, बेसल या फिर ट्रैकिया देखने को मिलेगा। इसमें आपका जाइलम फाइबर होता है और इसमें आपको जाइलम पैरेन्काइमा देखने को मिलेगा। तो ये आपके जो जाइलम और फ्लोएम हैं इनके टोटल चार पार्ट होते हैं और इनके नाम भी आपको ध्यान रखने हैं। अगला प्रश्न था कि निम्नलिखित में से कौन सा स्क्लेरेन्काइमा यानी कि दृढ़ ऊतक का अनुप्रस्थ और अनुदैर्घ्य काट की इमेज है, तो यहाँ पर आप लोग इमेज देख सकते हैं। ये आपके दृढ़ ऊतक का ट्रांसवर्स सेक्शन है ये वाला, और ये इसका लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है।
अगला प्रश्न पूछा गया कि नारियल का जो छिलका है ये किसका बना होता है? तो ये तो सिंपल है, नारियल का जो छिलका है ये आपके दृढ़ ऊतक यानी कि स्क्लेरेन्काइमा का बना होता है। जब हम लोग सिंपल टिश्यू की बात करते हैं तो ये आपके टोटल तीन प्रकार का होता है। एक हमारा मृदुतक होता है जिसे आप लोग पैरेन्काइमा कहते हैं, एक हमारा स्थूल कोण ऊतक होता है जिसे आप लोग कोलेनकाइमा कहते हैं और इसी के कारण हमारा पौधा लचीला होता है। एक होता है दृढ़ ऊतक यानी कि ये सबसे आखिरी स्टेज है और इसे हम लोग स्क्लेरेन्काइमा के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया कि हानिकारक रसायनों के आहार श्रृंखला में प्रवेश करना और पोषी स्तर के साथ बढ़ते चला जाना क्या कहलाता है? तो इसे कहा जाता है जैविक आवर्धन। क्या कहा जाता है? इसे हम लोग जैविक आवर्धन के नाम से जानते हैं। तो बस आपको ध्यान रखना है कि जो हमारी पोषी स्तर होता है या फिर जो आहार श्रृंखला होती है उसमें इस प्रकार से जब हानिकारक रसायनों का प्रवेश बढ़ जाता है या उनकी मात्रा बढ़ जाती है तो इसे हम लोग बायोमैग्निफिकेशन या फिर जैविक आवर्धन के नाम से जानते हैं। तो यहाँ तक हम लोगों ने जो भी आपके पादप जगत से प्रश्न पूछे गए थे उन प्रश्नों को डिस्कस कर लिया है। यही सारे प्रश्न आपके हर शिफ्ट में बार-बार रिपीट हुए हैं। इसके बाद जो रात वाली शिफ्ट होगी उसमें हम लोग जो भी आपके गर्भ निरोधक वगैरह से प्रश्न आए हैं या फिर पौधों में जो आपके अलैंगिक प्रजनन से जुड़े हुए प्रश्न आए हैं उन सारे प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।